नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। MalaikaArora की मां ने क्या स्टेटमेंट अपना पुलिस में रिकॉर्ड करवाया है, चलिए बताएंगे आपको। वेल, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि सारी की सारी लेटेस्ट खबरें आप तक पहुंचे जल्द से जल्द। MalaikaArora की मां ने अपने स्टेटमेंट को मुंबई पुलिस में रिकॉर्ड करवा दिया है। हालांकि इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है और पोस्टमार्टम के बाद ही MalaikaArora के परिवार को उनके पिता को दिया जाएगा। उनके पिता ने छठी मंजिल से कूदकर अपनी जान दे दी और इस बात की भनक उनके घर में रह रही, उनके साथ रह रही उनकी पत्नी को भी नहीं लगी। क्या सचमुच उन्होंने कूदकर जान दी है? ऐसा नहीं मानती है मलाइका की माँ। वेल, मलाइका की माँ ने जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया है उससे पूरा का पूरा मामला जो है वो पलट गया है। MalaikaArora और अमृता रो रो कर उनका बुरा हाल है। उनकी माँ और पिता का काफी पहले डिवोर्स हो गया था, लेकिन कुछ समय से, कुछ सालों से दोनों एक ही साथ एक ही बिल्डिंग में रह रहे थे, क्योंकि अब वक्त की जरूरत भी है, बच्चे भी बड़े हो चुके हैं और वो माता पिता दोनों को साथ में देखना चाहते थे। जब मलाइका 11 साल की थी तभी उनके पेरेंट्स का डिवोर्स हो गया था। ऐसे में उनकी पत्नी यानी कि मलाइका की मां ने स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया है कि उनको किसी तरह की बीमारी नहीं थी और वो मर्चेंट नेवी से वीआरएस लेकर आए थे। हम काफी पहले ही अलग हो गए थे, लेकिन कुछ सालों से साथ रह रहे थे और रोज की तरह वो बालकनी में अखबार पढ़ रहे थे। हर सुबह वो बालकनी में ही अखबार पढ़ते हैं। लेकिन जब मैं बालकनी लिविंग रूम में गई तो मैंने देखा कि उनकी चप्पल वहीं पड़ी है, लेकिन वो नहीं है। मैंने बालकनी में देखा, क्योंकि बालकनी में अक्सर वो सुबह मिलते हैं, वहां पर भी नहीं थे। मैं बहुत हैरान हुई। मैंने नीचे झांका तो गार्ड चिल्ला रहा था और उसके बाद मैंने देखा कि वो तो नीचे गिर गए हैं। तो उनको ये लग रहा है कि उन्होंने आत्महत्या नहीं की है, सुसाइड नहीं किया है, बल्कि ये एक दुर्घटना हो सकती है। हो सकता है वो नीचे झांक रहे हों बिल्डिंग की और वो अचानक से भारी वजन होने की वजह से गिर गए हों और खुद को संभाल ना पाए हों। तो उनको ये लगता है ये एक एक्सीडेंट हो सकता है और आत्महत्या नहीं।